Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं शेयर करने वाली हूँ एक डो की रेसिपी। उस डो से हम naan, kulcha, भटूरा और pav चारों ही चीज़ें बना लेंगे सिर्फ एक डो से। और इसके अलावा भी आप उससे काफ़ी सारी चीज़ें बना सकते हैं जो कि आगे मैं आपसे वीडियो में शेयर करूँगी। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो देखिए डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले एक बड़ा सा बाउल ले लिया और उसके अंदर मैंने मैदा डाल दिया है। मैदा यहाँ पर मैं दो कटोरी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और उसे उसी के अकॉर्डिंग सारा सामान कम ज़्यादा करें। अभी देखिए नमक डाल दिया मैंने यहाँ पर थ्री फोर टी स्पून और ये मैंने पाउडर शुगर ले ली है दो टीस्पून, यानी कि जो हमारे खाने के चम्मच आते हैं उसी के नाप से मैं सारी चीज़ें इसमें डालने वाली हूँ। अभी मैंने baking powder ले लिया है एक चम्मच, साथ ही मैं बेकिंग सोडा भी डाल दिया है इसमें आधा छोटी चम्मच। आप खाने वाली चम्मच के हिसाब से ही सारी चीज़ों का नाप करके डाल दें, उससे जो आपका रिजल्ट होगा काफ़ी बेहतर आएगा। अभी ऑयल डालेंगे हम इसमें। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है जो कि मैं तीन चम्मच डालने वाली हूँ, वही सेम चम्मच मैंने यहाँ पर अभी इस्तेमाल की है। ऑयल के साथ साथ अब हम इसमें curd ऐड करेंगे, यानी कि दही, घर का बना हुआ दही है। दही मैं इसमें छः चम्मच डालूँगी। ये देखिए छः चम्मच जो है मैंने दही के इसमें ऐड कर दिए हैं। दही जो है हल्का खट्टा होगा तो चलेगा, ज़्यादा खट्टा इस्तेमाल ना करें। अभी मिक्स कर देते हैं इसे। मैं स्पून से ही मिक्स कर रही हूँ, लेकिन स्पून से मिक्स करते नहीं बनेगा, हमें हाथ से इसे आटा जो लगाकर तैयार करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पर मैंने हल्का गर्म पानी ले लिया है, यानी कि लुकवार्म वाटर ले लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हाथ से मलते हुए सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करेंगे, जैसा कि हम जब pav बनाते हैं या भटूरे बनाते हैं उस टाइम पर लगाते हैं। और देखिए अभी मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे मल लिया है, अच्छे से गूँथ लिया है। और ये देखिए ढककर हम इसे एक घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। एक घंटा मिनिमम छोड़ें, आप चाहे तो दो से तीन घंटा भी छोड़ सकते हैं। अभी गर्मियाँ चल रही हैं तो उसके हिसाब से एक घंटा जो है काफ़ी है। एक घंटा हो गया था, हमारा डो जो है बनकर तैयार है। इसी बीच में सबसे पहले हम pav बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कढ़ाई के अंदर नमक डाल दिया है, एक रिंग रख दिया है और उसके ऊपर एक ग्रीस की हुई प्लेट रख दी है। इसके ऊपर हम जो है अपने pav को रखेंगे और प्री हीट करेंगे। अभी इसे हम pav लगाने से पहले ढक्कन लगाकर अच्छे से जो चारों तरफ से ढक्कन है बंद हो जाना चाहिए, कहीं से भी जो हवा है या फिर जो हीट है वो लीक नहीं होनी चाहिए। देखिए अच्छे से कवर कर दिया है मैंने इसे। दस मिनट के लिए प्री हीट कर लेते हैं इसे मीडियम फ्लेम पर। और इतनी देर में देखिए जो हमारा आटा था ये भी अच्छे से सेट होकर तैयार हो गया है। तो हमें हमें इसे अच्छे से नीड करना है, बढ़िया से नीड करके इसे स्मूथ कर लेंगे। और ये थोड़ा सा चिपचिपा है अभी, स्टिकीनेस है वो भी ख़त्म हो जाएगी जब हम इसे नीड करेंगे। अगर कुछ ज़्यादा ही स्टिकीनेस है तो आप थोड़ा सा ऑयल लगा लें हाथ पे, इससे जो आटा है जो मैदा है हाथ पर नहीं चिपकेगा। देखिए अभी कुछ ज़्यादा ही चिपक रहा है तो मैं थोड़ा सा ऑयल लगा लूँगी अपने हाथ के ऊपर, या फिर मैदे के ऊपर लगा लें, एक ही बात रहेगी। और इसे अच्छे से नीड करेंगे, पटक पटक कर हमें इसे नीड करना है। ऊपर उठाएंगे और बाउल के अंदर फेंकेंगे। आप चाहे तो किचन स्लैब के ऊपर भी ये सब कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से पटकना है हमें इसे, कम से कम 20 से 25 बार हम इसे इस तरीके से नीड करेंगे तो इससे इसके अंदर जो है एयर बबल्स निकल जाएंगे और आटा जो है अच्छे से लग जाएगा। देखिए अभी मैंने एक पेड़ा तोड़ लिया है। सबसे पहले हम pav लगाने के लिए रख देंगे यहाँ पर, क्योंकि pav को बनने में टाइम लगेगा तो pav रख दे देंगे रख देंगे एक साइड में बनने के लिए और साथ साथ में फिर और काम करते रहेंगे। देखिए अभी pav बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पेड़ा ले लिया और इस तरीके से उसे फोल्ड करना है, ऊपर की तरफ से लेना है और अंदर की तरफ फोल्ड करते जाना और फिर अंदर से उसे अच्छे से पिंच करते हुए बंद कर देना है। ऊपर कोई भी क्रैक्स ना रहे, अगर क्रैक्स रह गए तो ऊपर से जो pav है वो हल्का फुल्का उसमें क्रैक्स आ सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने कर लिया इसमें। आप देखेंगे कि ये जो पेड़ा है मैंने बना लिया है और इसे प्लेस कर दिया है ग्रीस की हुई प्लेट के अंदर। इसी तरीके से मैंने एक और pav बनाकर तैयार कर लिया है और दोनों को लगा दिया है। अब ऊपर हम एक ऑयल की लेयर लगा देंगे इसके ऊपर। आप चाहे तो दूध ले सकते हैं, वो भी लगा सकते हैं, ऑयल लगा सकते हैं या फिर बटर भी लगा सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप वो लगा दें। इससे क्या होगा, ऊपर क्रैक्स नहीं आएंगे और अच्छे से सिक कर तैयार होगा, कलर अच्छा आ जाएगा इससे। अगर ये नहीं लगाया तो कलर जो है वाइट सा ही रहेगा, जैसा कि pav का कलर है वैसा कलर नहीं आ पाएगा। अभी ढककर इसे हम पहले मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट कुक करेंगे, उसके बाद लो फ्लेम कर देंगे। 35 मिनट के लिए हमें बनाना है। और इसी बीच में बाकी बचे हुए जो मैदा है उससे पेड़े बनाकर तैयार कर लेती हूँ और इन्हीं पेड़ों से हम बनाएंगे naan, भटूरे और कुलचे। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक पेड़ा ले लिया है। सबसे पहले हम यहाँ पर naan बनाएंगे, butter naan बनाने वाली हूँ मैं। आप चाहे तो सेम प्रोसेस से स्टफ़ naan भी बना सकते हैं। इसी तरीके से आटा लगाए, उसके अंदर आलू, पनीर या फिर मिक्स वेज जो भी naan बनाना चाहते हैं उसकी स्टफिंग कर दे। ये देखिए मैंने बेल लिया है इसको। सूखा आटा लगाकर बेल ले, बेलने में दिक्कत हो रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हल्का हल्का सूखा आटा लगाएं या मैदा लगाएं और बेल ले। देखिए बेल गया है हमारा जो naan है अच्छे से। अब देखिए इसे मैं थोड़ा सा ओवल कर लेती हूँ, उठाकर एक बार इसे खींच लेते हैं, इससे ये ओवल शेप में आ जाएगा। और इसके ऊपर पानी स्प्रिंकल करेंगे। आप पानी जो है ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हैं, हाथ से भी लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं जो पानी है हाथ से ही लगा रही हूँ। देखिए मैं थोड़ा थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रही हूँ पानी को और उसे रब कर रही हूँ। इससे पानी जो है अच्छे से लग गया। और इसी बीच में मैंने जो तवा है वो भी गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर देखिए तवा भी गर्म हो चुका है और तवे पर जहाँ पर हमने पानी लगाया उस साइड से naan को तवे पर डाल देंगे और इसे सेक लेंगे मीडियम फ्लेम पर, ताकि naan जो है मैदे का बना है अच्छे से सिक जाना चाहिए, कच्चा नहीं रहना चाहिए। ये देखिए जब बबल्स आ जाएँ थोड़े थोड़े तो उसे पलट कर सेक ले। देखिए हमारा naan जो है अच्छे से सिक कर तैयार है। मैं आपको इसकी उल्टी साइड है वो भी दिखा देती हूँ। देखिए उल्टी तरफ से भी कितना बढ़िया परफेक्ट naan जो है बनकर तैयार है, एकदम सॉफ्ट naan बना था ये। ये देखिए बन गया है। तो चलिए अभी सेकंड आइटम बना लेते हैं। अब मैं बनाने वाली हूँ यहाँ पर kulcha. तो kulcha बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर ये कलौंजी जो होती है वो ले ली है, लोई के ऊपर उसे डाल दिया। साथ ही में थोड़ी सी कसूरी मेथी ले ली है, कुछ पत्ते उसके डाल दिए। अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है आप हरा धनिया डाल सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। दोनों ही चीज़ें ऑप्शनल हैं, बस डालने से जो लुक है मार्केट जैसा हो जाता है, टेस्ट में कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। अब इसे बेल लेंगे, इसे भी हम सूखा मैदा लगाकर बेलेंगे यहाँ पे। ये देखिए मैंने थोड़ा सा मैदा लगा लिया है, डस्ट कर लिया है। आप चाहे तो इसे हाथ से भी बढ़ा सकते हैं क्योंकि सॉफ्ट मैदा है, आराम से बढ़ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए मैंने बेल लिया है और कुलचे जी का जो शेप होता है, जितना उसका साइज़ होता है उतने साइज़ का इसे बेला है। और तवा गरम करके रखा हुआ है। अब गरम तवे पर इसे ऐसे ही डाल देंगे। कुलचा बनाते वक्त पानी वानी कुछ भी नहीं लगाना होता, ऐसे ही डाल दें इसे। देखिए डाल दिया है मैंने इसको और मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे इसको। अब देखिए थोड़ा सा पानी के छींटे लगाकर मैंने इसको ढक दिया है। ढकने से क्या होगा, कुकिंग अच्छे से हो जाएगी। थोड़ा सा मोटा होता है जो naan होता है और जो कुलचा होता है अंदर तक सिक जाएगा। देखिए एक तरफ से सिक चुका था तो मैंने पलट दिया है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे सेके इसे, क्योंकि सिकने में थोड़ा सा टाइम लेता है, थोड़ा सा मोटा होता है, अंदर से कच्चा नहीं रहना चाहिए। कच्चा रहेगा तो टेस्ट नहीं आएगा। देखिए दोनों तरफ से अच्छे से सिक गया है ये। अब भटूरा बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर देखिए भटूरे को बेल लिया है। जैसी थिकनेस के हम नॉर्मल भटूरे बनाते हैं उसी थिकनेस में से बेला है और अच्छे से तेल को गर्म करके गर्म तेल में मैंने भटूरे को अच्छे से सेक लिया है। तेज़ गर्म ऑयल में ही आप भटूरे के सेके तो फूला फूला जो आपका भटूरा है बनकर तैयार हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर ये हमारे जो pav है ये भी बनकर तैयार हो गए। चेक करके देख लेते हैं। वैसे ये बन चुके हैं, चेक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ। फिर भी क्लीन आ रहे हैं यानी कि बन चुके हैं। और इसके ऊपर हम ऑयल ग्रीस कर देंगे फिर से। अगर आपके पास बटर है तो बटर ग्रीस कर दें और भी बेटर रिजल्ट मिलेगा, टेस्ट जो है और भी अच्छा आएगा। और ये अपना कलर जो है रिटेन कर लेंगे बढ़िया सा। देखिए अब हम कुलचे को सेक लेते हैं। यहाँ पर मैंने तवा गरम करके बटर लगाकर कुलचे के ऊपर दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन चित्ती आने तक इसे सेक लिया है। आप कम ज़्यादा जैसे सेकना चाहते हो उसे सेक ले। कुलचे को छोले के साथ खा सकते हैं या फिर आलू की स्टफिंग करके भी इसे खा सकते हैं। ये देखिए इतनी देर में हमारे pav ये भी ठंडे हो गए हैं। दस मिनट के लिए छोड़ दिया था मैंने। आप देख ही रहे होंगे कितने सॉफ्ट बने हैं। मैं अभी आपको कट करके भी दिखाऊंगी अंदर से इनका टेक्सचर कैसा आया है। देखिए कट कर लेते हैं जैसे कि हम बर्गर बन के लिए कट करते हैं। देखिए एकदम सॉफ्ट स्पंजी pav बने रहे हैं और होल्स देख सकते हैं आप, जाली कितनी बढ़िया आई है इनके अंदर। ये देखिए ये वाला भी देखिए, दोनों ही pav जो हैं बहुत अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से आप बगैर ईस्ट के आराम से pav बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इन pav को भी सेक लेते हैं। बटर लगाकर मैंने दोनों तरफ से सेक लिया है। आप चाहें तो इनका बर्गर बना सकते हैं या फिर इन्हें आप pav भाजी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और देखिए अभी मैं आपको सारी चीज़ें जो हैं दिखा देती हूँ कैसी बनी है तोड़कर। अभी देखिए कुलचा है, ये देखिए एकदम सॉफ्ट कुलचा बना है, अंदर तक पक चुका है और टेस्ट इतना अमेजिंग आया था, सच बता रही हूँ बहुत ही टेस्टी बना था। बल्कि मैं आपको दिखाते दिखाते पीछे जो बीच में से गायब हो रहे हैं वो मैं ही खा रही हूँ, इतना टेस्टी बना था ये। ये देखिए बनकर रेडी है। अब butter naan देख लेते हैं। butter naan भी जो है आ, बिल्कुल भी टाइट नहीं बना था। हम उस जब उसे तोड़ रहे थे एकदम सॉफ्ट naan था वो। और ये मैंने सेक कर रखे हुए से कम से कम पाँच मिनट का टाइम हो गया है, उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए एकदम सॉफ्ट naan बना है ये, एकदम टेस्टी यमी naan बना था। और देखिए अब भटूरे की बारी। अब भटूरा जैसा मार्केट में भटूरे मिलते हैं ना, चूई सा टेस्ट आता है, स्ट्रेचेबल होते हैं, वैसा ही भटूरा बना था हमारा। देखिए कितना स्ट्रेच हो रहा है, क्योंकि इसे हमने अच्छे से नीड किया था, रख दिया था इसके कुछ देर के लिए, अच्छे से फर्मेंट हो गया था जो हमारा डो था। और फर्मेंट होने की वजह से अच्छे से इसके अंदर चुईनेस आ गई है और अच्छे से ये जैसे उस फ्लेक्सिबल होते हैं ना मार्केट के भटूरे, वैसे ही इसके अंदर जो है फ्लेक्सिबिलिटी आ गई थी। देखिए आप देख रहे होंगे कितना बढ़िया भटूरा जो है बनकर तैयार है। अब आती है बारी पाव की। तो देखिए पाव को भी मैंने सेक लिया है। ये देखिए आराम से टूट रहे हैं, सॉफ्ट बने हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये रेसिपी आपको बिल्कुल पसंद आएगी। सारी ही चीज़ें इतनी अच्छी बनती है और इससे के और इसके अलावा और भी काफ़ी सारी आइटम है जो आप इससे बना सकते हैं। Stuff naan, stuff kulcha, bread, cake, garlic bread, आप सारी ही चीज़ें इस बैटर से, इस डो से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिए रेसिपी को, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching.